नमस्कार आप देख रहे हैं News24 का अपना YouTube चैनल News24 उत्तर प्रदेश उत्तराखन और मैं हूँ अशोग तिवारी आने वाले इस खास बॉलेटिन में हम आपको उत्तर प्रदेश की पांच बड़ी खबरों से रूब रूब कराएंगे यूपी में कोरोना किट खरीद घोटाले के मामले में कॉंग्रस ने किया जोरदार प्रदर्शन दरसल यूपी कॉंग्रस ने आज राजधानी लखनव में प्रदेश के अलग-लग जनपदों में कोरोना किट खरीद घोटाले के मामले में जोरदार प्रदर्शन किया जिसमें बड़ी संख्या में कॉंग्रिसी कारेकरता भी शामिल हुए प्रदर्शन के ठीक बात प्रियंका गांधी ने ट्वीट करते हुए योगी सरकार पर कई गंभीर आरोब भी लगाए प्रियंका गांधी ने लिखा कि उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में गोटाला हुआ है जिसमें अफसरों ने बड़ा खेल किया है और खुद योगी सरकार उन अफसरों को बचाने में जुटी हुई है यहां आपको ये भी बता दें कि प्रदेश के अलग-अलग जनपदों में कोरोना किट खरीद घोटाले के मामले में योगी सरकार ने पहले ही एक SIT का गठन किया है। उस SIT ने इस पूरे मामले की जांच परताल भी शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक आने वाले दस दिनों में ये SIT अपनी पूरी रिपोर्ट खुद मुख्यमंत्री योगी आदितनाद को सौपेगी। BSP प्रमुख मायवती ने योगी सरकार को दी नसिहत कहा बच्चों की स्कूलों की फीस माफ करें सरकार। दरसल बस्पा प्रमुख मायवती ने उत्तर प्रदेश में अभिभावकों की खराब इस्थिती का हवाला देते हुए यूपी की योगी सरकार से ये मांग की है कि वो उत्तर प्रदेश में सभी बच्चों की स्कूलों की फीस माफ करें। मायवती ने ये भी कहा कि फीस के खिलाफ अभिभावकों को धरना प्रदर्शन तक करना पड़ा जहां पर उनके खिलाफ कड़ी कारवाई भी देखने को मिली। मायवती ने ये भी कहा कि सरकारें अपने शाही खर्चों में कटोती करके बच्चों की स्कूल की फीस माफ कर सकती हैं जिस से जनता को बड़ी राहत दी जा सके उत्तरप्रदेश में जारी है माफिया अतीक एहमद और मुक्तार अंसारी के खिलाफ योगी सरकार की कड़ी कारवाई दरसल माफिया मुझतार अंसारी की पत्नी और उनके साले के खिलाफ आज योगी सरकार की तरफ से जनपत गाजीकूर में गैंगिस्टर एक के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है ग्रह्व भाग की तरफ से दी गई जानकारी के मताबिक मुखतार अंसारी की पत्नी और उनके साले संगठित गिरों के रूप में अपराज करते आ रहे हैं और इसी के क्रम में सरकारी जमीनों पर कब्जे और सरकारी ठेकों को हासल करने के लिए इस्तिमाल किये गए फर्दी दस्तावेजों को आधार बनाते हुए उनके खिलाफ गैंगेस्टर एक के तहट मुकदमा दर्ज किया गया है जिन लोगों पर ये मुकदमा दर्ज किया गया है उसमें मुखतार अंसारी की पत्नी आफसा अंसारी सरजील और अन्वर शामिल है यहां आपको ये भी बता दें कि यूपी की योगी सरकार की तरफ से माफिया अतीक एहमद और मुखतार अंसारी के कई अवैद निर्मार को पहले ही सरकार की तरफ सिर्भस किया जा चुका है उत्तरप्रदेश में जारी है योगी सरकार की ओपरेशन ब्यूरोक्रेसी फिर किये गए 15 IAS अफसरों के तबादले दरसल उत्तरप्रदेश के मुख्यमंतरी इन दिनों उत्तरप्रदेश में किये जा रहे विकासकारियों की लगातार समीक्षा बैठका कर रहे है ये बैठके मंडलवार की जा रही है इन बैठकों में मुख्यमंतरी आदेतनात किये जा रहे विकासकारियों के प्रगती रिपोर्ट पर भी जिलादिकारियों से बात कर रहे है जिलाधिकारियों के कामकास संतुष्ट न होने पर उन्हें फिलाल पद से भी हटाया जा रहा है 15 IAS अफसरों के किये गए तबादों में 7 जिलाधिकारियों को फिलाल परतीचारत कर दिया गया है और उनकी जगह पर नए अफसरों को तैनाती भी दे दी गई है जिलाधिकारियों को फिलाल पद से हटाया गया है और प्रतीचारत किया गया है उनमें सीतापुर, सुल्तानपुर, ललितपुर जैसे जनपद शामिल है फिल्म अभिनेतरी कंगना रनावत के मुद्दे पर खुल कर सामने आ गये है आयोध्या के साधुसंत एलान किया गया है आयोध्या आने पर होगा उद्धव ठाकरे का विरूद दरसल महराष्ट में शिवसेना और कंगना रनावत के मुद्दे पर अब आयोध्या के साधुसंत भी खुल कर कंगना रनावत के समर्थन में खड़े हो गये है आयोध्या के साधुसंतों ने एलान किया है कि जिस तरह की कारवाई महराष्ट में कंगना रनावत के खिलाफ की गई है वो पूरी तरह से अनुचित है और ये शिवसेना अब बाला साभ ठाकरे के शिवसेना नहीं रही है सादू संतों ने इस बात का भी ऐलान किया है कि जब भी शिव सेना प्रमुक उद्धर ठाकरे आयोध्या आएंगे तो वहाँ पर उनका विरोध किया जाएगा विश्व हिंदू परशद ने भी संतों को इस बात पर समर्थन दिया है